भूपटल विभंग। पृथ्वी के अंतर्जात बल द्वारा भूपृष्ठ की चट्टानों के एक तल के सहारे स्थानांतरण को भूपटल विभंग कहते हैं। भूपटल विभंग के तीन रूप हैं चटकने, विभंग और भ्रंश। चटकने तनाव की शक्ति सामान्य हो पर होने पर भूपटल की चट्टानों में केवल चटकने पड़ती हैं। ऐसा चट्टानों में गर्मी व दबाव की पुनरावृत्ति के कारण सिकुड़ने व आयतन में कमी होने से निर्बल क्षेत्रों में होता है। विभंग। तनावमूलक अंतर्जात बल की तीव्रता कुछ अधिक होने पर चट्टानों के स्तरों में सामान्य स्थानांतरण के कारण चट्टानों में दरार का निर्माण हो जाता है। इन दरारों को विभंग कहा जाता है। भ्रंश। तनावमूलक संचलन की तीव्रता अत्यधिक होने पर भूपटल की चट्टानों के एक तल के सहारे वृहत पैमाने पर स्थानांतरण से निर्मित संरचना को भ्रंश कहा जाता है तथा जिस तल के सहारे भूपटल की चट्टानों का स्थानांतरण होता है उसे विभंग तल कहते हैं। भ्रंश से संबंधित शब्दावली। विभंग या भ्रंश तल वह तल या सतह जिसके सहारे संचलन होने से चट्टानों का स्थानांतरण होता है। भ्रंशनति भ्रंश तल व क्षैतिज तल के मध्य का कोण। उत्क्षेपित खंड भ्रंश तल के दूसरी ओर के खंड की अपेक्षा ऊँचे उठे हुए खंड को उत्क्षेपित खंड कहते हैं। अधःक्षेपित खंड ऊपर उठे हुए खंड की अपेक्षा निचला खंड। शीर्ष भित्ति जब कोई भ्रंश लंबवत रूप में न होकर झुका हुआ बनता है तो भ्रंश की ऊपरी दीवार को शीर्ष भित्ति व नीचे की दीवार को पाद भित्ति कहते हैं। भ्रंश कगार भ्रंश के कारण स्थलीय सतह पर निर्मित खड़े ढाल वाला भाग किनारा भ्रंश कगार कहलाता है। भ्रंश के प्रकार। भ्रंश मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, सामान्य भ्रंश और उत्क्रम भ्रंश। सामान्य भ्रंश। सामान्य भ्रंश का निर्माण तनाव के बल द्वारा चट्टानों में पड़ी दरार के दोनों ओर के भूखंडों के एक दूसरे की विपरीत दिशा में खिसकने से होता है तथा उनमें से एक भूखंड नीचे गिर अथवा धंस जाता है। सामान्य भ्रंश से भूपटल में प्रसार होता है। सामान्य भ्रंश में शीर्ष भित्ति अधःक्षेपित खंड की ओर होती है, अर्थात यह भ्रंश तल में नीचे की ओर सरक जाती है। भ्रंश तल प्राय लंबवत या खड़े ढाल वाला होता है। इस प्रकार सामान्य भ्रंश द्वारा निर्मित खड़े ढाल वाले कगार को भ्रंश कगार कहा जाता है। व्युत्क्रम व्युत्क्रम भ्रंश क्षैतिज संचलन द्वारा उत्पन्न संपीड़न के कारण उत्पन्न संपीड़न के कारण जब चट्टानों में पड़ी दरार के दोनों ओर के भूखंडों के एक दूसरे की ओर खिसकने पर जब चट्टान का एक खंड दूसरे खंड पर चढ़ जाता है तो निर्मित भ्रंश व्युत्क्रम भ्रंश कहलाता है। यह क्रिया उत्क्रम कहलाती है। इसमें सतह का फैलाव पहले की तुलना में घट जाता है। भ्रंश तल प्राय क्षैतिज तथा भ्रंश तल का ढाल सामान्य होता है। उपरोक्त दोनों ही भ्रंशों के द्वारा कगारों का निर्माण होता है। कारण पश्चिमी घाट कगार व विंध्यन कगार। पार्श्वीय नतिलंबी सर्पण भ्रंश या ट्रांसकरंट भ्रंश। दो विपरीत दिशाओं में दबाव पड़ने पर जब कगार के दोनों ओर के भूखंड भ्रंश तल के सहारे ऊपर उठने या धंसने के बजाय आगे पीछे गति करते हैं तो निर्मित भ्रंश ट्रांस करंट भ्रंश कहलाता है। उदाहरण सैन एंड्रियास भ्रंश व हिमालय के गढ़वाल व उत्तरकाशी क्षेत्र में। इस भ्रंश में कगारों की रचना नहीं हो पाती है। उदाहरणतः सिनिस्ट्रल भ्रंश शैल खंड का संचलन भ्रंश तल के बाईं ओर और डेक्स्ट्रल शैलखंड का स्थानांतरण भ्रंश तल के दाईं ओर। सोपानी या सीढ़ीदार भ्रंश जब किसी क्षेत्र में एक दूसरे के समानांतर अनेक भ्रंश इस प्रकार निर्मित होते हैं कि सभी भ्रंश तलों के ढाल एक ही दिशा में होते हैं, इसे सोपानी भ्रंश कहता है। उदाहरणतः यूरोप की राइन घाटी। सोपानी भ्रंश के निर्माण हेतु भ्रंश द्वारा अधःक्षेपित खंड का अधोगमन एक ही दिशा में होना आवश्यक है। भ्रंशन द्वारा स्थलाकृति का निर्माण भ्रंश कगार, भ्रंश घाटी, रैंप घाटी, होस्ट पर्वत, भ्रंशोत्स पर्वत इत्यादि। भ्रंश घाटी या रिफ्ट घाटी किसी स्थान पर दो सामान्य भ्रंशों के कई किलोमीटर की लंबाई में पड़ने पर जब उनके बीच के नीचे के भाग के धंसने से बेसिन या घाटी का निर्माण होता है तो इस घाटी को रिफ्ट घाटी कहा जाता है। रैंप घाटी दो सामान्य भ्रंशों या भ्रंश रेखाओं के बीच के भाग को यथास्थिति में रहने तथा संपीड़न बल के कारण किनारे के दोनों स्तंभों के ऊपर उठ जाने से निर्मित घाटी रैंप घाटी कहलाती है। ब्लॉक पर्वत दो स्तंभों के बीच के बीच के स्तंभ के यथावत रहने तथा किनारे के स्तंभों के बीच से नीचे से धंसने से निर्माण। उदाहरण सतपुड़ा पर्वत, जर्मनी का ब्लैक फॉरेस्ट पर्वत। होस्ट पर्वत दो भ्रंशों के किनारे के स्तंभ यथावत व बीच का स्तंभ ऊपर उठ जाता है। उदाहरणतः यूरोप का हॉर्ज़ पर्वत।